नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट कंटेंट लेकर आई हूँ, जिसमें सभी को डाउट रहता है, और वो है जैन धर्म और बौद्ध धर्म का कंपैरिजन। यानी इनमें हम आज तुलनात्मक अध्ययन करने वाले हैं। इनमें बहुत सारी चीज़ें सिमिलर है और बहुत सारी चीज़ें अलग है, लेकिन सभी को इसमें डाउट रहता है और एग्ज़ाम में अधिकतर गलत भी कर देते हैं। मैं गारंटी तो नहीं लेती हूँ, लेकिन हाँ, आप ये वीडियो देखने के बाद इतना श्योर ज़रूर हो जाएंगे कि किसका कौन सा आंसर है। यानी कि आप आने वाले एग्ज़ाम में अगर इसका Question आ जाता है तो गलत नहीं करेंगे। तो चलिए देखते हैं इनका कंपैरिजन। जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों सिमिलर धर्म हैं, यानी कि साथ साथ चलने वाले समकालीन भी कह सकते हैं। संस्थापक, जैन धर्म के संस्थापक कौन हुए हैं? महावीर स्वामी हुए हैं, जबकि बौद्ध धर्म के संस्थापक हुए हैं गौतम बुद्ध। जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी हैं और बौद्ध धर्म के कौन हो जाएंगे? गौतम बुद्ध हैं। पिता इनके सिद्धार्थ थे, जो कि इक्ष्वाकु वंश के से संबंधित थे, और इनके पिता थे शुद्धोधन, जो कि शाक्यगण से संबंधित हैं। माता त्रिशला है, जिसे विदेहता भी कहते हैं, यानी कि महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला है और गौतम बुद्ध की माता का नाम माया देवी है। यशोदा इनकी पत्नी है और यशोधरा इनकी पत्नी है। ये कंफ्यूजन अधिकतर रहता है कि दोनों की पत्नी य से शुरू हो रही है और महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा है और बौद्ध धर्म के जो संस्थापक गौतम बुद्ध, उनकी पत्नी का नाम यशोधरा है। इनके पुत्री थी किसके? स्वामी जी के, जिसका नाम था अनोजा प्रियदर्शनी, और गौतम बुद्ध के पुत्र था जिसका नाम था राहुल। यानी इन दोनों के एक एक पुत्र ही हुए हैं, एक सॉरी एक के पुत्र है और एक के पुत्री है। पुत्री किसके हैं? महावीर स्वामी के हैं अनोजा प्रियदर्शनी, और पुत्र किसके हैं? गौतम बुद्ध के हैं कौन? राहुल। अगला प्रश्न है, या कह सकते हैं अगली बात है, दामाद, इनके दामाद का नाम था जमाली, जो कि इनका पहला अनुयायी बनेगा। इनके सौतेली माता प्रजापति गौतमी कौन थी ये? ये गौतम बुद्ध की मौसी थी और इन्होंने गौतम बुद्ध का पालन पोषण किया। क्यों? क्योंकि गौतम बुद्ध के जन्म के बाद ही, यानी कि सात दिन बाद ही इनकी माता माया देवी का निधन हो जाता है, तो प्रजापति गौतमी ही इनका पालन पोषण करती है। इन्हें विमाता भी कहा जाता है, यानी जो सौतेली माता होती है उसे विमाता भी कहते हैं। अगला देखिए, इनका बड़ा भाई था नंदीवर्धन, इनका मूल नाम है वर्धमान और इनका मूल नाम है सिद्धार्थ। अब ये सिद्धार्थ शब्द बहुत कंफ्यूज करता है, कैसे? गौतम बुद्ध का मूल नाम है सिद्धार्थ, क्या नाम है? सिद्धार्थ। लेकिन जो महावीर स्वामी है उनके पिता का नाम भी क्या है? सिद्धार्थ। तो ये चीज़ बड़ी कंफ्यूज करती है कि सिद्धार्थ शब्द दोनों में है। इसी तरीके से यशोदा शब्द दोनों में है, लगभग लगभग एक में यशोदा है एक में यशोधरा है। तो ये दो बातें बहुत कंफ्यूज करती है कि सिद्धार्थ क्या है। तो सिद्धार्थ महावीर स्वामी के पिताजी का नाम भी है और सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के बचपन का नाम भी है, या कह सकते हैं मूल नाम भी है। आगे देखिए जन्म से संबंधित, इनका जन्म 599 ईसा पूर्व भी माना जाता है और 540 ईसा पूर्व भी माना जाता है। कहाँ पर? कुंडग्राम वैशाली में। कहाँ पर हुआ था? कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। इनका जन्म देखिए पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, लुम्बिनी कपिल वस्तु, कहाँ पर? साल वृक्ष के नीचे नेपाल, यानी लुम्बिनी कपिल वस्तु उत्तरी बिहार में इनका जन्म हुआ था, जो कि नेपाल बॉर्डर पे कह सकते हैं। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, और इनका हुआ था पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व अधिकतर माना जाता है, लेकिन कहीं पर पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व भी माना गया है। अगर आरबीएससी की नाइन्थ की बुक देखा जाए तो उसमें पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व ही माना गया है। अब आगे देखिए इनकी मृत्यु से संबंधित, मृत्यु इनकी होती है चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। कहाँ पर? पावापुरी राजगीर बिहार में। कितनी वर्ष की आयु में? बहत्तर वर्ष की आयु में। और इनका निधन होता है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, कहाँ? कुशीनारा यूपी, अस्सी वर्ष की आयु में। इन्होंने कह सकते हैं बहत्तर वर्ष की आयु में किसका निधन हुआ है? महावीर स्वामी का। अस्सी वर्ष की आयु में किसका हुआ है? गौतम बुद्ध का। अगला, दोनों ही धर्म में त्रिरत्न हुए हैं। त्रिरत्न जैन धर्म में सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र। सम्यक सम्यक ज्ञान में क्या था? पूर्ण सच्चा और ज्ञान किसके प्रति? तीर्थंकरों के प्रति। सम्यक दर्शन तीर्थंकरों में आस्था रखना, और सम्यक चरित्र में इंद्रियों पर संयम रखना। ये किसके त्रिरत्न हैं? जैन धर्म के हैं। इसी तरीके से बौद्ध धर्म के भी त्रि-, त्रिरत्न हैं। कौन से? बुद्ध, धम्म और संघ। त्रिरत्न दोनों में ही, जैन धर्म में भी है और बौद्ध धर्म में भी है। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ होती है? तो इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है जम्बी ग्राम रिजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे। कहाँ होती है? जम्बी ग्राम रिजुपालिका नदी साल वृक्ष के नीचे। और गौतम बुद्ध को होती है निरंजना या फाल्गुन नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे। आई बात समझ में? नदी पूछा जाए कि महावीर स्वामी को किस नदी के किनारे, तो रिजुपालिका। गौतम बुद्ध की नदी पूछी जाए तो निरंजना भी कहते हैं और फाल्गु नदी भी कहते हैं। वृक्ष पूछा जाता है महावीर स्वामी को साल वृक्ष के नीचे हुई थी और गौतम बुद्ध को पीपल वृक्ष के नीचे हुई थी। अब इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि वृक्ष अगर पूछा जाता है, साल वृक्ष महावीर स्वामी और पीपल गौतम बुद्ध। प्रथम उपदेश इन्होंने कहाँ दिया था? इन्होंने दिया था राजगीर बिहार में। इनका प्रथम उपदेश देखिए किसका? गौतम बुद्ध का। गौतम बुद्ध का प्रथम उपदेश जो है बोध गया में तपस्सु व मलिक दो बंजारों को दिया था। ये आरबीएससी की जो नाइन्थ की बुक है उसके अकॉर्डिंग या उसमें दिया गया है कि प्रथम उपदेश इन्होंने बोध गया में तपस्सु मलिक दो बंजारों को दिया था। इसके बाद सारनाथ में गए और वहाँ पर पांच ब्राह्मण बंधुओं को इन्होंने प्रथम उपदेश नहीं, वो द्वितीय उपदेश होगा, क्योंकि प्रथम इन्होंने दो बंजारों को दिया था और द्वितीय उपदेश सारनाथ में पांच ब्राह्मणों को दिया था जो इनके साथ थे। आई बात समझ में? आगे देखिए, आगे उनमें और क्या कंपैरिजन हो सकता है। ये मैंने खुद हाथों से कह सकते हैं हस्तलिखित नोट्स हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा, मैं आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दूँगी। मेरा खुद का टेलीग्राम चैनल भी है STUDY Quiz with Nirmala नाम से। अगर आप किसी को ये नोट्स चाहिए तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं वहाँ पर डाल दूँगी। आगे देखिए प्रतीक चिन्ह, दोनों का ही प्रतीक चिन्ह है। महावीर स्वामी का है सिंह और गौतम बुद्ध का है कमल का फूल। गौतम बुद्ध का कमल का फूल, महावीर स्वामी का सिंह। दोनों ही धर्म में संगीति हुई है। जैन धर्म में दो होती है और बौद्ध धर्म में चार होती है। दो दूनी चार, यानी जैन धर्म में दो होती है। जैन धर्म पहले आया तो दो, बौद्ध धर्म बाद में आया तो चार। जैन धर्म में कौन सी होती है? दो होती है। पाटलिपुत्र में होती है पहली, किसके समय? चंद्रगुप्त मौर्य के समय होती है और इसके अध्यक्ष होते हैं स्थूलभद्र। पाटलिपुत्र में हुई, चंद्रगुप्त मौर्य के समय हुई और अध्यक्ष हो जाते हैं स्थूलभद्र। दूसरी होती है 512 में, 512 ईस्वी में होती है। कहाँ पर? वल्लभी में होती है। वल्लभी कहाँ पड़ता है? काठियावाड़ गुजरात में। अध्यक्ष कौन थे? क्षमा श्रमण, जो जिसे हम देवरिद्धि गण भी कहते हैं या गणी भी कहते हैं। आई बात समझ में? जैन धर्म में दो संगीतियाँ हुई, पहली हुई पाटलिपुत्र में, दूसरी हुई वल्लभी में। पहले के अध्यक्ष थे स्थूलभद्र, दूसरे के थे क्षमा श्रमण। संगीति देखिए बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म में चार होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये संगीतियाँ, इनमें से Question कहीं ना कहीं तो आता ही है, कह सकते हैं किसी ना किसी एग्जाम में। पहली होती है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, सप्तवर्णी गुफा राजगृह बिहार में। इसके अध्यक्ष होते हैं महाकश्यप और शासक होते हैं अजातशत्रु। यानी कि अजातशत्रु के शासनकाल में सप्तवर्णी गुफा राजगृह में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में बौद्ध संगीति होती है प्रथम और इसके अध्यक्ष होते हैं महाकश्यप। दूसरी बौद्ध संगीति होती है इसके सौ साल बाद, यानी कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, कहाँ पर? बालूराम वैशाली बिहार में।
अध्यक्ष स्थापक वीर और शासक कालाशोक। यानी कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में कालाशोक के शासनकाल के समय बालूराम वैशाली बिहार में अध्यक्षता यानी कि स्थापक मीर की अध्यक्षता में द्वितीय बौद्ध संगीति होती है। तीसरा देखिए, दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व अशोकाराम विहार पाटलिपुत्र, अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिस्स, शासक अशोक। अशोक के शासनकाल में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व अशोकाराम विहार पाटलिपुत्र में मोगली तिस्स पुत्र सॉरी मोगलीपुत्र तिस्स की अध्यक्षता में तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी। अगला प्रश्न है, या कह सकते हैं अगली बौद्ध संगीति है एक सौ दो ईस्वी कुंडलवन में, कहाँ कश्मीर, अध्यक्ष वसुमित्र और शासक कनिष्क। कनिष्क के शासनकाल में एक सौ दो ईस्वी में कुंडलवन कश्मीर में वसुमित्र की अध्यक्षता में चौथी बौद्ध संगीति होती है। अगला प्रश्न है, सॉरी अगली बात है, एकमात्र ऐसी बौद्ध संगीति, एकमात्र ऐसी बौद्ध संगीति जिसमें उपाध्यक्ष भी था। अब वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता देना कि वो कौन सी बौद्ध संगीति थी जिसमें उपाध्यक्ष भी था या कह सकते हैं मुख्य अतिथि था, और उसका नाम भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला प्रश्न है, आज मैंने एक प्रश्न किया था कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म में एक संगीति या कह सकते हैं एक एक संगीति ऐसी जगह हुई है यानी कि सिमिलर जगह है, तो वो जगह हो जाएगी पाटलिपुत्र। आप देखिए कैसे पाटलिपुत्र, बौद्ध धर्म में पहली जो संगीति हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी, और सॉरी जैन धर्म की जो प्रथम हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी, और बौद्ध धर्म की जो तृतीय हुई थी वो भी पाटलिपुत्र में हुई थी। यानी पाटलिपुत्र ऐसी जगह है जहाँ पर दोनों धर्मों की संगीतियाँ हुई हैं। ओके, आगे चलते हैं। ग्रंथ, ग्रंथ देखिए, जैन धर्म के ग्रंथ है कल्पवृक्ष और आगम। बौद्ध धर्म के ग्रंथ है त्रिपिटक, कौन कौन से? सूत, विनय और अभिधम्म। त्रिपिटक, सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। आगे देखिए, जैन धर्म में पांच महाव्रत बताए गए हैं, कौन कौन से? अहिंसा, सत्य, अस्तेय यानी कि चोरी नहीं करना, अपरिग्रह यानी कि संग्रह नहीं करना, ब्रह्मचर्य। ये पांच महाव्रत बताए गए हैं। इसमें जो चार महाव्रत हैं, कौन से? अहिंसा, सत्य, अस्तेय और अपरिग्रह। ये प्रथम चार महाव्रत जो है तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने जोड़े हैं या दिए हैं, और लास्ट का जो ब्रह्मचर्य महाव्रत ये महावीर स्वामी के द्वारा जोड़ा गया है।
चार किसने दिए हैं? पार्श्वनाथ ने दिए हैं। और लास्ट ब्रह्मचर्य किसने दिया है? महावीर स्वामी ने जोड़ा है। इसी तरीके से यहाँ पर दस सील दिए गए हैं किसमें? बौद्ध धर्म में पांच, जैन धर्म के पांच महाव्रत हैं। जो प्रथम पांच हैं वो जैन धर्म के जैसे ही हैं, या कह सकती है अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, इसमें दस सील में जोड़ा गया है। उसके बाद छठा देखिए, नशा ना करना, नृत्य व संगीत का त्याग करना, असमय भोजन नहीं करना, सुखद बिस्तर का त्याग करना और सुगंधित द्रव्यों का त्याग करना। सुगंधित द्रव्य जैसे कि परफ्यूम वगैरह इनका उपयोग नहीं करना। ये बात याद रखना। जैन धर्म में पांच बातें कही गई है, पांच महाव्रत माने गए हैं और बौद्ध धर्म में दस माने गए हैं। दस में से पांच जैन धर्म वाले हैं और पांच अलग हैं। आगे देखिए शाखा, यानी कि जैन धर्म की भी दो शाखा थी, बौद्ध धर्म की भी दो शाखा है, दोनों की दो दो शाखाएं हैं। जैन धर्म की श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेतांबर यानी कि जो सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे, या कह सकते हैं जो वस्त्र धारण करते थे वे श्वेतांबर होते थे, और जो वस्त्र धारण नहीं करते थे वो कौन होते हैं? दिगंबर होते हैं। इसी तरीके से बौद्ध धर्म में दो शाखाएं बटी, हीनयान और महायान। आगे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। महावीर आत्मा की अमरता में विश्वास करते थे। जैन धर्म में एक ईश्वर की मान्यता नहीं है, लेकिन आत्मा की मान्यता है, यानी कि आत्मा ही अमरता है। ये किस में कहा गया है? ये जैन धर्म में कहा गया है। जैन धर्म कर्मवाद पर विश्वास करता था और पुनर्जन्म पर भी करता था। इसमें और बात देखिए, आपने संथारा और संथारा सुना होगा, संथारा को ले संलेखना भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, जैन धर्म के जो व्यक्ति होते हैं, इनके व्यक्ति होते हैं और जो दीक्षा लेते हैं उन्हें महारासा कहा जाता है। वो भूख व प्यास से अपने शरीर का त्याग करते हैं। संथारा होता है भूख व प्यास से अपने शरीर का त्याग करना संथारा कहलाता है और संथारा को संलेखना भी कहते हैं। महावीर स्वामी के उपनाम में महावीर, निर्ग्रंथ, केवलिन, जिन और अरहत, पांच उपनाम बताए गए हैं। महावीर, निर्ग्रंथ, केवलिन और जिन, अरहत। बौद्ध धर्म में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। गौतम बुद्ध को विष्णु का अवतार माना जाता है। वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा भी कहते हैं। वैशाख जो पूर्णिमा आती वैशाख महीने की, हिंदू धर्म में बारह महीने हैं। वैशाख महीना जो होता है उसमें वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा कहते हैं, क्योंकि इसी दिन में बुद्ध का जन्म हुआ, इसी दिन बुद्ध की मृत्यु हुई और इसी दिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, इसलिए बुद्ध पूर्णिमा वैशाख पूर्णिमा को कहा जाता है। वैशाख पूर्णिमा को ही गौतम बुद्ध का जन्म होता है, वैशाख पूर्णिमा को ही गौतम बुद्ध की मृत्यु होती है और वैशाख पूर्णिमा के दिन ही उन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है, इसलिए वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा भी कहा जाता है। आई बात समझ में?
अब ये देखिए आपको कंफ्यूज होने की कहाँ ज़रूरत है। इसमें एक तो सिद्धार्थ नाम आपको बहुत कंफ्यूज करेगा। सिद्धार्थ, सिद्धार्थ जो है जैन धर्म में ये कहते हैं महावीर स्वामी के पिता थे सिद्धार्थ, और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम या मूल नाम था सिद्धार्थ। इसी तरीके से यशोदा और यशोधरा, यशोदा पत्नी थी महावीर स्वामी की और यशोधरा पत्नी है गौतम बुद्ध की। ओके, तो ये कंपैरिजन था, ये मैंने खुद अपने हाथों से हस्तलिखित नोट्स तैयार किए हैं, उसके बाद ही कंटेंट बनाकर वीडियो बनाया है। तो आई होप आपको ये कंटेंट बहुत अच्छा लगा होगा या आपको समझ में आया होगा। इसमें लगभग लगभग जैन धर्म बौद्ध धर्म का वो पूरा तुलनात्मक अध्ययन है जिसमें आपको डाउट्स रहते हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अपने दोस्तों में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्दी मिले। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.